Hello a very good evening to all of you. कैसे हैं मेरे बच्चे, क्या कर रहे हैं, जल्दी जल्दी बताओ, क्योंकि पूनम मैम फिर आ गए हैं क्लास टेंथ का One Shot लेकर, जो आप लोगों ने कहा था, कहा था ना कि मैम हमें थर्ड चैप्टर का One Shot दे दो, तो मेरे बच्चे कहें और मैम ना करे, ऐसा हो नहीं सकता। जल्दी से आ जाओ, फटाफट क्लास को ज्वाइन करो और दोस्तों क्लास को शेयर कर दो कि मैम सेकंड थर्ड चैप्टर जो है उसकी One Shot लेकर आ चुकी हैं। जल्दी जल्दी आ जाइए ताकि हम आज का टॉपिक शुरू कर सकें, है ना, क्योंकि आपके एग्जाम्स भी तो आ गए हैं, हाफ ईयरली एग्जाम्स आपके आने वाले हैं, इसी के लिए आपकी हेल्प करने के लिए पूनम मैम तो आ गई है। आप लोग कहाँ हैं, जल्दी से आ जाओ और कमेंट सेक्शन में मुझे बता दो कि आप लोग सब कैसे हैं। फटाफट क्लास को ज्वाइन करो बेटा, जल्दी से क्लास को शेयर कर दो। ओके, अच्छा, पहले चैप्टर में सब कुछ क्लियर था, समझ में आ गया था। अब हम अपना जो थर्ड चैप्टर है उसको हम शुरू कर रहे हैं और उसको हम इतना अच्छे से क्लियर करेंगे इन शॉर्ट कि आपके एग्जाम में पॉइंट टू पॉइंट जहां से क्वेश्चन आना है वही टॉपिक यहाँ पर अपन डिस्कस करेंगे। तो बिना देरी के जल्दी से ज्वाइन कर लो, फटाफट क्लास को शेयर कर दो और कमेंट सेक्शन में लिख के बता दो कि आप सब बहुत अच्छे हैं, राइट। तो चलें आ जाइए, तो शुरू करते हैं हम आज की क्लास को, जिसमें अपन पढ़ने वाले हैं साइंस में केमिस्ट्री का थर्ड लेक्चर, जिसका नाम है धातु और अधातु, है ना। जैसा कि आप लोगों को स्क्रीन पर एक इमेज दिखाई दे रही होगी जिसमें कुछ चीजें चमकती हुई नजर आ रही हैं और कुछ चीजें चमक नहीं रही है। इससे आइडिया लग रहा होगा कि मैम धातु और अधातु को पढ़ाने वाली है, है ना। लग रहा है ना आइडिया? लग रहा है, अब तो लग ही जाना चाहिए क्योंकि आप नाइन्थ में भी ये बेसिक पढ़कर आए हो। फिर भी धातु का यदि मैं बात करूं और अधातु की बात करूं तो हम आज क्या पढ़ने वाले हैं उसका जनरल सा कॉन्सेप्ट मैं आज थोड़ा सा आपको बताते हुए आगे धीरे धीरे हम इस टॉपिक को लेकर जाएंगे, राइट। तो हम आज पढ़ेंगे इसका सामान्य परिचय और जितनी भी अभिक्रियाएं धातु अधातु करते हैं और उनसे प्रोडक्ट क्या बनते हैं, हम एक फ्लो चार्ट बनाकर डिस्कस करेंगे। तो जल्दी से फटाफट कुर्सी की पेटी को बांधो और कॉपी पेन लेकर के इस तरह बैठ जाना कि अब पूरी क्लास देखकर ही उठना है। प्रॉमिस? Yes, thank you. तो चलते हैं, शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन देखेंगे कि अपन जो चीज पढ़ने वाले हैं बेटा, अपने जो चैप्टर का नाम है वो क्या है बेटा? धातु और क्या है बेटा? अधातु। क्या है राजा? धातु। और क्या है? और अधातु, है ना। हम सब कुछ बातों को बहुत अच्छे से जानते हैं। यदि रियल लाइफ में मैं आपको कनेक्ट करना चाहूं तो धातु और अधातु अपन सब देखते ही हैं। जैसे आयरन, लोहा, लोहे के गेट हैं, देख रहे हो ना, वो चमकता है, चमक रहा है ना। लोहा क्या करता है? चमकता है, राइट। तो वो क्या है? धातु है, राइट। वहीं पर मैं कार्बन की बात करूं, कोयला हम सब देखते ही हैं, पर वो चमकता नहीं है, इसका मतलब वो धातु भी नहीं है। यानी बेसिकली दिमाग पर यदि क्लिक करवाना है तो मैं ये कह कि धातु जो होती है वो चमकदार होती है, वहीं पर अधातु की बात करूं तो वो चमकदार नहीं होती है, राइट। बात समझ में आ गई। तो बेसिकली आपको क्या करना है, गुण धर्मों के आधार पर क्या बताना है, गुण धर्मों के आधार पर बताना है कि धातु क्या होती है और अधातु क्या होती है। अधातु क्या होती है, किसके आधार पर? गुणों के आधार पर। तो हम सबसे पहले यही चीज देखेंगे कि धातु जो होती है और अधातु जो होती है उनमें मेजर डिफरेंस क्या होता है, क्योंकि जनरली आपके एग्जाम में 101% 2 मार्क्स का जो क्वेश्चन आता है वो आता है आपका धातु और अधातु में अंतर से, राइट। तो धातुएं कौन सी होती है, अधातुएं कौन सी होती है, उसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लें कि लगभग आज की यदि मैं बात करूं तो अपने पूरे विश्व में जो धातुओं की खोज की गई है वो धातुएं कितनी है बेटा? 118। 90 से अधिक क्या है धातु और 22 अधातु और कुछ क्या है उपधातु। हमेशा बच्चों ध्यान रखना है धातु क्या होती है, अधातु क्या होती है, उपधातु क्या होती है। धातु मैंने बता दी, देखते ही पता चल जाए चमकती है धातु है, नहीं चमकती अधातु है। इनमें कोई अपवाद नहीं है कि चमकदार है फिर भी नो नो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। वो कौन से अपवाद है वो मैं आगे अपने आप डिस्कस करके आपको बताऊंगी ताकि आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक। वहीं पर मैं बात करूं कुछ उपधातु, जहां पर बेटा इन दोनों के गुण हैं, जिसमें इन दोनों के गुण हैं वो क्या होती हैं, उपधातुएं होती हैं। चले तो देखो sodium, potassium, magnesium, aluminium, calcium, ये सब क्या है, धातुएं हैं। वहीं पर oxygen, hydrogen, nitrogen, sulphur, phosphorus की बात करूं तो ये सब क्या है बेटा, अधातुएं हैं। इट इज क्लियर नाउ? समझ आ गई है बात सभी को? हाँ या ना जल्दी से बता दो, थम्स अप भेज दो, ठीक। अब देखते हैं अंतर। अंतर क्या कहना चाह रहा है, यहां से ध्यान से पढ़ लेना, ये आपका very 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 important topic है। यहां से क्वेश्चन आएगा 2 मार्क्स का।
सौ प्रतिशत, ठीक है, सौ प्रतिशत क्वेश्चन आना है भाई, सौ प्रतिशत। तो बच्चा पार्टी अच्छे से पढ़ लेना ताकि आपको बात समझ में आ जाए। चले आ जाओ। जैसे कहा कि एचजी तरल रूप में मौजूद को छोड़कर आमतौर पर क्या होती है, ठोस। यानी ये कहना चाहता है कि धातुएं, इसका जनरल बात होती है कि वह ठोस है, लेकिन वहीं पर अगर मरकरी को देखूं तो वो तो द्रव अवस्था में है, तो वो क्या है आपका अपवाद है, है ना, अपवाद है, क्योंकि मरकरी जो है कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहती है। क्लियर, हाँ या ना? द्रव अवस्था में रहने का मतलब है उसके मध्य हाइड्रोजन बंध या बंध जो होते हैं वो दुर्बल प्रवृत्ति के पाए जाते हैं। ठीक, ओके। जबकि अधातु की बात करूं तो वो तरल ठोस हो सकते हैं, कार्बन ठोस है, वहीं बीआर और हाइड्रोजन लिक्विड है। ये क्लियर हुई बात? क्योंकि अपन यदि आवर्त सारणी की बात करते हैं धातु अधातु में, तो अपन देखते हैं कि ये तो आपने तत्व तो पढ़े ही होंगे, तत्व पढ़े हैं ना, hydrogen, nitrogen, oxygen, fluorine, chlorine, bromine, iodine पढ़े हैं ना, बस उन्हीं का ये आपने पढ़ा हुआ भी है। तो ये गैसीय अवस्था में है, गैस में भी हो सकते हैं, ठोस में भी हो सकते हैं और द्रव में भी हो सकते हैं। सेकंड, तन्य निंदनीय तारों में खींचा जा सकता है, यानी धातुओं में एक गुण होता है कि वो खींचे जा सकते हैं। कैसे? आप सबने देखा हुआ है, क्या आपने देखा हुआ है कि सोने का जो तार होता है वो बनता है ना, हम सोने की चैन पहनते हैं, हाँ या ना, चांदी की चैन पहनते हैं, तो वो क्या है, उसमें तार ही तो है, वो है कि नहीं? यानी तन्यता का गुण, यानी खींच करके उन्हें तार बनाने की क्षमता पाई जाती है। वहीं पर अधातुओं में ऐसा कार्य नहीं होता, अधातु के अंदर लचीलापन नहीं होता है। डन, ओके बेटा जी। फिर ये कहते हैं सोनोरस, ये आपने नाइन्थ में पढ़ा है। सोनोरस क्या होता है? ध्वनि एक टॉपिक है नाइन्थ क्लास में, एक चैप्टर है आपका ध्वनि, है ना, उसमें आपने सोनोरस पढ़ा हुआ है कि धातुओं में ये गुण होता है। क्यों? कि जैसे ही आप उसको मारते हो तो उसमें गुंजन सी आवाज आती है, टन ऐसी आवाज आती है ना घंटी में, तो वो क्या है, अगर ध्वनि उत्पन्न कर रहे हैं मारने से तो आप लोग कहेंगे ये क्या है, धातु है। अब देखो इसके ऊपर मारो, कोई ध्वनि नहीं, यानी ये क्या है, कार्बन से बना हुआ है, क्या है, अधातु है। यस और नो, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, क्लियर है, हाँ या ना? क्लियर है, चलो जी आ जाओ। वहीं पर ये क्या होते हैं, नॉन सोनोरस। अब क्लियर बेटा, यहाँ से क्वेश्चन आता है सोनोरस क्या है, सोनोरस क्या है, तो आप कहेंगे ध्वनि उत्पन्न करने के धातु में ध्वनि उत्पन्न होने के गुण को सोनोरस कहा जाता है। ध्वनि उत्पन्न करने के गुण को क्या कहा जाता है बेटा, सोनोरस कहा जाता है। ये चमकदार होती है, ये तो मैंने आते से ही बता दिया था। सीजियम और क्या गैलियम, जर्मेनियम, हाँ गैलियम को छोड़कर ये उच्च गलनांक वाले होते हैं। सीई और जीए जो है वो क्या होते हैं, क्या होते हैं? ये होते हैं आपके गलनांक उच्च वाले तत्व, सीई और जीए। ठीक है, धातुओं की तुलना में कम एमपी मतलब मेल्टिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट मतलब गलनांक बिंदु। गलनांक क्या होता है? वह निश्चित ताप जिस पर कोई भी ठोस क्या करता है, पिघलना शुरू करता है, उसे हम गलनांक कहते हैं। क्लियर राजा? अब वहीं पर यदि मैं लेड और एचजी की बात करूं तो इनमें गर, इनमें गर्मी और बिजली के अच्छे संवाहक होते हैं। इनको छोड़कर इनको नहीं ले सकते हैं क्योंकि इनके गलनांक बिंदु कम होते हैं। जरा सा गर्म हुआ कि मेल्ट हो जाएगा, पर अगर बिजली के तार ऐसे बन गए तो क्या होगा? तो बार बार ब्लास्ट होगा, धारा का प्रवाह हो ही नहीं पाएगा, हम बिजली देख ही नहीं पाएंगे। आप और हम अभी जो पढ़ रहे हैं, हम पढ़ा रहे हैं और आप पढ़ रहे हैं, तो वो भी कार्य संभव नहीं होगा। इसलिए धातु के तार उन धातुओं से बनाए जाते हैं जो सॉलिड हो, स्ट्रोंग हो, जिनका गलनांक क्वथनांक उच्च हो, ताकि वो आसानी से पिघल ना सके। ग्रेफाइट सी का रूप छोड़कर, कार्बन का रूप छोड़कर गर्मी और बिजली के तार के खराब संवाहक होते हैं, क्योंकि अधातुएं क्या नहीं करती, विद्युत का चालन नहीं करती है, कभी भी नहीं करती है। ठीक है, आ जाओ जी। सोडियम पोटेशियम को छोड़कर इनके घनत्व उच्च होते हैं और हीरे को छोड़कर इनका घनत्व यानी कार्बन का रूप, अपर रूप है ना। रिएक्टिव यानी क्रियाशीलता, क्रियाशीलता, ठीक है, क्रियाशीलता बहुत प्रतिक्रियाशील नहीं होते हैं, जबकि धातुएं तो क्रियाशील है। इसका एग्जाम्पल बताऊं, आप सब जानते भी हैं, हमने कई जगह देखा, आपने यूट्यूब पे भी देखा होगा क्या कि अगर अपन सोडियम धातु को पानी में डालें तो वहां ब्लास्ट हो जाता है। ओ my God, डर जाते हैं, है ना। तो वो डरना का रीजन क्या है? क्योंकि धातुएं अत्यधिक क्रियाशील होती हैं। क्लियर राजा? और आयनिक बंध मौजूद होते हैं। आयनिक मतलब यदि आप धातु को क्या करते हैं, किसी के साथ घोलते हैं तो वो अपने आयनों में टूट जाता है। जैसे यदि आप यूं कहें कि आप धातुओं में, जैसे आपने पानी के साथ में नमक को डिसॉल्व किया है ना, NaCl यानी नमक को घोला, तो वो उसके अंदर घुल गया, हाँ या ना? जल्दी बताओ, घोल के देख लो भाई। अरे जाना नहीं भाई, रुको, बाद में देख लेना, तो मेरे जाने के बाद। तो NaCl को पानी में घोलते तो घुल जाता है, यानी वो अपने आयनों में टूट जाता है। सोडियम धातु ही तो है, हाँ या ना? क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट जल्दी से यस मैम लिख दो, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके चले गोपाला, ओके मेरा बच्चा। चलो ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें टू मार्क्स का ये क्वेश्चन आपके पेपर में छपा हुआ है, इसीलिए One Shot में ये तुरंत बता रही हूँ।
चले आ जाओ जी, अब चलते हैं हम अपने टॉपिक पर। अब जैसे अपने को पता चल गया है, अंतर मालूम चल गया है, तो अब हम बेसिकली आज शुरू करेंगे अपना जो टॉपिक मेन है कि क्रियाशीलता के आधार पर जो अभिक्रियाएं होती है धातुओं की। तो अपन यहाँ पर बेसिकली दिमाग में फीड कर लेते हैं कि अपन जब धातु और अधातु की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर बेसिकली धातु और अधातु में अंतर तो पता चल गया है, यानी धातुओं की क्रियाशीलता देखेंगे तो उनके विपरीत जो कार्य होगा वो सब कौन दिखाएगा, अधातु। तो हम यहाँ पर बेसिकली धातु का ही डिस्कशन करेंगे एंड तक। ओके डन। आज तक आपने ऐसा नहीं पढ़ा होगा, आज पढ़ोगे। अब सबसे पहले आता है धातुओं के रासायनिक गुणधर्म। भौतिक गुणधर्म तो पता चल गए ना, अभी आपके सामने थे, जो अंतर था वो भौतिक गुणधर्म थे। अब क्या है आपके पास, धातुओं के, धातुओं के क्या बेटा, रासायनिक गुणधर्म। क्लियर? धातुओं के रासायनिक गुणधर्म। धातुओं के रासायनिक गुणधर्म की मैं बात करूं तो बेटा टोटल आपके पास फाइव रासायनिक गुणधर्म है। सभी बच्चे ध्यान से देखना, कितने? पांच। कितने हैं टोटल? पांच। एक, दो, तीन, अच्छा सही से बड़ा बड़ा लिख देते हैं, दो, तीन, चार। ठीक है, यस और नो, बात समझ में आ गई सभी को। तो पांच, तो पहली रिएक्शन कौन सी है, धातु के साथ अभिक्रिया कौन सी है, सभी बच्चे गौर से देखेंगे। सबसे पहले धातुओं की जो अभिक्रिया है वो है कि धातु की वायु के साथ, वायु के साथ अभिक्रिया, यानी वायु के साथ अभिक्रिया जब धातुएं करती है तो क्या होता है, ये पढ़ोगे। सेकंड आप पढ़ोगे जल के साथ अभिक्रिया, जल के साथ अभिक्रिया, ठीक है। और थर्ड आप पढ़ोगे जब आप धातु की जल के साथ क्रिया करवा चुके हो तो अब आप पढ़ोगे धातु की किसके साथ, तनु अम्लों के साथ अभिक्रिया, धातु की तनु अम्लों के साथ अभिक्रिया।
क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई। और उसके बाद है क्या, धातु की अम्लों के साथ है, धातु की अन्य धातु लवणों के साथ, धातु की, धातु की अन्य धातु लवणों के साथ, साथ अभिक्रिया। क्लियर। अब वहीं पर आता है क्या बेटा, धातु की अन्य धातु लवणों के साथ और लास्ट आती धातु की अधातु के साथ, अधातु के साथ, राइट। यानी बुक में अपन पढ़ते हैं ना तो अपन कंफ्यूज होते हैं, अब किसकी अभिक्रिया, अब किसकी। आज के बाद आप कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होंगे, यानी आप धातुओं के रासायनिक गुणधर्म पढ़ रहे हैं और धातुओं में रासायनिक गुणधर्म क्या-क्या होते हैं, यानी रासायनिक गुण का मतलब क्या होता है कि जब आप कोई भी धातु की क्रिया किसी के भी साथ करवाते हैं तो नया पदार्थ क्या बनता है। रासायनिक गुणधर्म का मतलब ही क्या होता है कि नया पदार्थ क्या बनेगा। तो जब आप ऑक्सीजन के साथ क्रिया करा रहे हैं तो क्या बनेगा, जब आप जल के साथ करा रहे हैं तो क्या बनेगा, जब धातु की अम्ल के साथ करा रहे हैं तो क्या बनेगा, और धातु लवण के साथ करा रहे हैं तो क्या बनेगा, और अधातु के साथ क्या प्रोडक्ट बनता है। क्लियर, बात समझ में आई? तो ये ऐसी रिएक्शन है जहां पर ये पता चलता है कि हम अभिक्रियाएं कैसे करेंगे, यानी कि आपको एक साथ एक ही चार्ट में सारी रिएक्शन का ज्ञान हो गया, पता चल गया कि हमें टोटल कितनी अभिक्रियाएं पढ़नी है। हाँ या ना? कैसा लग रहा है मेरे बच्चों को, कैसा लग रहा है मेरे बच्चों को? जल्दी से बता दो फटाफट मेरे छोटे छोटे बाल गोपालों को कैसा लग रहा है बेटा? अच्छा लग रहा है तो फटाफट लाइक कर दो, थम्स अप भेज दो, जल्दी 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 आ जाओ। अब चलते हैं हम आगे। अब सबसे पहले हम एक एक रिएक्शन को डिस्कस करेंगे आराम आराम से, ताकि मेरे बच्चे एकदम क्लियर कर दें, फाड़ देंगे एग्जाम में, फाड़ देंगे, पक्की बात है। आओ जी, सबसे पहले अपन देखते हैं कि जब धातु की अभिक्रिया बेटा किसके साथ, ऑक्सीजन के साथ कराई जा रही है, तो आपके सामने तीन इमेजेस दिखाई दे रही हैं, सबको दिखाई दे रही है ना? आप ध्यान से देखना, जब अपने पास, जब अपने पास क्या है बेटा, जब अपने पास कौन सी अभिक्रिया है, हम यूं कह दें धातु की अभिक्रिया हम किसके साथ करा दें, वायु के साथ जब अभिक्रिया हो रही है, वायु के साथ जब अभिक्रिया हो रही है तो धातु वायु के साथ तो सबसे पहले कॉपर जो है, कॉपर यदि वायु के साथ क्रिया करता है तो क्या बनता है? कॉपर ऑक्साइड। अब आपको अभिक्रिया में तो कोई दिक्कत नहीं होगी, क्यों? क्योंकि हम सब फर्स्ट चैप्टर में बहुत अच्छे से क्लियर करके आए हैं कि अभिक्रियाएं किस प्रकार संतुलित होती है। तो कॉपर की ऑक्सीजन से तो क्या बनता है? कॉपर ऑक्साइड। और ये कैसे कलर का होता है? ब्लैक कलर का होता है। कैसे कलर का होता है राजा? कैसे कलर का होता है? ब्लैक। हाँ या ना? जल्दी बताओ, यस और नो। काला कलर, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब वहीं पर मैं बात करूं, वहीं पर मैं बात करूं, यदि आपके पास क्या हो, धातु मैग्नीशियम हो और उसकी रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ कराऊं तो क्या बन जाता है? मैग्नीशियम ऑक्साइड। क्या बन जाता है? मैग्नीशियम ऑक्साइड। इसका कैसा कलर होता है? स्लेटी कलर होता है। कैसा होता है? स्लेटी कलर होता है, ग्रे कलर भी कह सकते हैं। क्लियर? बात समझ में आई? हाँ या ना? जल्दी बताओ। देखो ये ऐसा दिखाई देता है, अब तक पता नहीं था पर आज मालूम चल गया। वहीं पर यदि मैं एल्यूमिनियम की क्रिया ऑक्सीजन के साथ कराऊं राजा तो क्या बन जाता है? A L two O three. हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी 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 से बता दो। A L two O three, A L two O three. सबको समझ में आया? एल्यूमिनियम ऑक्साइड, क्या नाम है इसका? एल्यू aluminium oxide, aluminium, aluminium oxide. चलें, एल्यूमिनियम ऑक्साइड, बात समझ में आई? और ये कैसा दिखाई देता है? एकदम व्हाइट क्रिस्टल के रूप में दिखाई देता है। सही बात बच्चों को पता चल गया है। यानी कि जब आप कॉपर की क्रिया ऑक्सीजन के साथ कराते हैं तो ब्लैक कलर का पदार्थ प्राप्त होता है, मैग्नीशियम के साथ स्लेटी और एल्यूमिनियम के साथ क्या होता है भाई? धातुएं भी देखो अलग अलग क्रियाएं करती है। समझ आ गया? यस और नो? देखो कितना आसानी से क्लियर हो गया। अब आज के बाद आप कभी नहीं भूलेंगे कि किस धातु की किसके साथ क्रिया कराने पर क्या होता है। It's a very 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 important. Clear? फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि हम आगे रिएक्शन कर सकें। ओके, अब कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य जो आपके बुक में भी दिए हैं और आपको वो पता भी होने चाहिए कि कौन सी धातु ऑक्सीजन से क्रिया कर लेती है तुरंत, कोई करती है धीमे और कोई तो करती ही नहीं है। तो वो कौन कौन सी धातुएं हैं, सभी बच्चे बोर्ड पर ध्यान से देखेंगे। ओके, सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे। जैसे आपके पास क्या है, सोडियम और पोटेशियम है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद आपके पास क्या है, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, जिंक और लेड है, ठीक है, क्लियर। सॉरी पीबी है, पीबी है, ठीक। वहीं आपके पास क्या है, कॉपर भी है, और वहीं आपके पास क्या है बेटा, एजी और एयू भी है, ठीक। ये तो सबको पता है, ये सब धातुएं हैं। अब इन धातुओं का काम क्या है, ये भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर रही हैं, ये भी कर रही हैं, ये भी कर रही है और ये भी कर रहे हैं। तो क्या रिजल्ट आया, क्या हुआ जब इन्होंने ऑक्सीजन के साथ जोड़ा, तो क्या हुआ जब कहा कि जब सोडियम और पोटेशियम ऑक्सीजन के साथ जुड़ते हैं तो वो क्या कर लेते हैं, आकस्मिक आग पकड़ लेते हैं, यानी तुरंत आग पकड़ लेते हैं, आग पकड़ लेते हैं। क्लियर बेटा, पकड़ लेते हैं, इसलिए इन्हें किसमें भिगो कर रखा जाता है, केरोसिन में। थ्योरी में बहुत पढ़ लिया, अब पढ़ो डिटेल में, बट शॉर्ट एंड स्वीट तरीके से। क्लियर? ये ऐसे कैसे नोट्स में बनाने बेटा जिंदगी बन जाएगी, मैं कह रही हूँ जिंदगी बन जाएगी तुम्हारी। वहीं एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, जिंक और लेड की मैं बात करूं तो ये क्या करती हैं, धीरे धीरे अभिक्रिया करती हैं। क्या करती हैं, धीरे धीरे अभिक्रिया करती हैं, और धीरे धीरे अभिक्रिया करके क्या कर देती हैं, इनके ऊपर क्या हो जाता है, ऑक्साइड की परत जम जाती है, ऑक्साइड की परत चढ़ जाती है। चले यस और नो जल्दी। और कॉपर तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता ही नहीं है, नो रिएक्शन, सॉरी करता तो है, सॉरी सॉरी करता तो है, पर ऑक्सीजन के साथ जलता नहीं है, जलता नहीं, बस केवल काली परत आ जाती है, केवल ऑक्साइड की क्या हो जाती है बेटा, ऑक्साइड की काली परत आ जाती है। ठीक है, हाँ या ना? और A G A U no reaction, हाँ या ना? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, बात समझ आई या नहीं, बात समझ में आई या नहीं, जल्दी जल्दी बताओ। कॉपर भी और आयरन भी क्या है, जलता नहीं है। आयरन भी बेटा एफ ई जो है वो भी जलता नहीं है, वे केवल क्या हो जाता है, इन पर ब्लैक की परत सी आ जाती है, चूर्ण डालने पर ब्लैक परत सी आ जाती है। क्लियर? फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे सभी बच्चे, जल्दी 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 से। ओके डन, आ जाओ जी, ये सबको क्लियर हो गया। अब एक इंपॉर्टेंट बात और देख लें, अब एक इंपॉर्टेंट बात ये देखनी है आपको कि आपके पास क्या हो, यदि एस तो हो गए, अब धातु के जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन से ऑक्साइड बनते हैं, फॉर एग्जाम्पल ऐसे ऑक्साइड जो अम्ल और क्षार दोनों के साथ अभिक्रिया करे तो उन्हें हम क्या कहेंगे, it's a very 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 important. चले तो इसमें ही एक टॉपिक आता है जिसे अपन कहते हैं जब कोई भी धातु क्या करती है, ऑक्सीजन के साथ क्रिया करती है तो क्या बनता है, धातु ऑक्साइड। क्या बनता है बेटा, धातु ऑक्साइड। ठीक बात है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यही धातु ऑक्साइड जब किसके साथ, अम्ल प्लस क्षार दोनों के साथ क्रिया कर रहा है, अम्ल प्लस क्षार दोनों के साथ क्रिया कर रहा है, तो दोनों के साथ क्रिया करने से जो प्राप्त होता है तो इस प्रकार के धातु ऑक्साइडों को आप क्या कहते हैं, उभयधर्मी ऑक्साइड। क्या कहते हैं बेटा, उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं। हाँ या ना, जल्दी बताओ, जल्दी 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 बताओ, हाँ या ना। धातु ने ऑक्सीजन के साथ क्रिया की, धातु ऑक्साइड बना, it's a normal thing. But वही धातु ऑक्साइड यदि अम्ल के साथ भी क्रिया कर रहा है, क्षार के साथ भी क्रिया कर रहा है, तो इस प्रकार के धातु ऑक्साइडों को आप क्या कहेंगे, उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं। क्लियर है, हाँ या ना, जल्दी बताओ, बता दो भाई, बताना तो पड़ेगा। क्लियर है तो आ जाओ भाई। अब अम्ल और क्षार के साथ अभिक्रिया जो हो रही है धातु ऑक्साइड की, धातु ऑक्साइड यानी धातु ऑक्साइड कौन सा, जल्दी बताओ, एल्यूमिनियम ऑक्साइड। ये याद रखना है, ग्रीन से इसीलिए लिख रही हूं। तो ये अम्ल के साथ क्रिया करे तो क्या बनेगा और क्षार के साथ क्रिया करे तो क्या बनेगा, सभी बच्चे बोर्ड पे ध्यान देंगे। अम्ल के साथ और राजा क्षार के साथ, इससे आसान कहीं नहीं सिवाय Doubtnut के। तो अम्ल और क्षार की मैं बात करूं तो बेटा जब एल्यूमिनियम ऑक्साइड की क्रिया किसके साथ, HCl के साथ कराई जाती है तो क्या बनेगा, और वहीं पर एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम ऑक्साइड की क्रिया किसके साथ बेटा, एल्यूमिनियम ऑक्साइड की क्रिया NaOH के साथ कराई जाती है तो क्या बनेगा। ध्यान देंगे बच्चे, यहां से बंद टूटा, ये प्लस ये माइनस, ये भी टूटा प्लस और Cl माइनस. क्लियर, हाँ या ना? तो प्लस किसके साथ, माइनस के साथ, प्लस किसके साथ, माइनस के साथ, क्या बन गया बेटा, AlCl3 plus H2O। हाँ या ना? एल्यूमिनियम ऑक्साइड या धातु ऑक्साइड जब अम्ल के साथ क्रिया करता है तो क्या बनता है, लवण प्लस जल।
इसका नाम क्या है? एल्यूमिनियम क्लोराइड। क्लियर? हाँ या ना, जल्दी बताओ। और वहीं पर यदि मैं यहाँ बात करूं गोपाला, तो क्या बनता है? यहाँ पर एल्यूमिनियम टूटा, यहाँ पर Na टूटा, तो क्या बना? Na क्या? NaAlO2, सोडियम एल्यूमिनेट। क्या नाम है इसका? सोडियम एल्यूमिनेट। क्लियर बेटा? यस और नो। यानी कि जब अम्ल के साथ क्रिया करते हैं तो भी लवण, और यहाँ पर भी क्या बन रहा है? लवण। हाँ या ना, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो। प्लस कौन सी गैस? H2 गैस रिमूव हो जाती है। जल्दी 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 सभी बच्चे बात करेंगे फटाफट फटाफट। क्लियर है सबका? NaAlO2 फटाफट सभी बच्चे उतारेंगे। इतना आसान Al2O3 भाई, अरे क्या कर रही हैं मैडम आप? ठीक है, तो ऐसा आपने आज तक कहीं नहीं पढ़ा होगा। शॉर्ट एंड स्वीट, क्लियर? जल्दी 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 समझ में आ गया। धातु ऑक्साइड की क्रिया, उभयधर्मी ऑक्साइड की क्रिया से अम्ल और क्षार से क्या बनता है? दोनों में ही लवण बनता है, बस उसमें AlCl3 बन जाता है, यहाँ NaAlO2 बन जाता है। क्लियर? आ जाओ जी, आ जाओ। अब चलते हैं आगे। अब आती है अपनी अगली अभिक्रिया, कौन सी बेटा? सेकंड अपनी कौन सी थी? जल्दी से बताएंगे मुझे, जल्दी से बताएंगे मुझे सभी बच्चे। कमेंट सेक्शन में जल्दी से लिख दो सेकंड अभिक्रिया का नाम क्या था? जल के साथ के साथ क्रिया, हाँ या ना, जल्दी बताओ। अब वाटर के साथ कोई क्रिया करता है तो क्या बनता है? सोचो क्या क्या बन सकता है। जब कोई धातु पानी के साथ क्रिया करती है तो क्या बनाती है? हाँ या ना, जल्दी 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 बताओ, फटाफट फटाफट जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में लिखो कि क्या बनाता है धातु जब जल के साथ क्रिया करती है तो क्या बनता है। एक जनरल कॉन्सेप्ट की मैं बात करूं, एक जनरल मैं बात करूं तो अपन कह सकते हैं कि कोई भी धातु, कोई भी धातु H2O के साथ, वाटर के साथ रिएक्शन करती है तो क्या बनाती है? सॉरी, धातु ऑक्साइड। फिर जल के साथ क्रिया करके क्या बनाती है? धातु हाँ या ना, जल्दी बताओ। धातु जल के साथ क्रिया करके धातु हाइड्रोक्साइड, पहले ऑक्साइड फिर क्या बना देती है, हाइड्रोक्साइड बना देती है। यहाँ तक तो ठीक है, कोई बात नहीं, क्लियर हो गया। लेकिन वाटर भी कैसा होना चाहिए, ठंडा, गर्म, भाप, कैसे? उसके लिए एक चार्ट है, जल्दी से हम मेरे साथ साथ बनाना, ठीक है। आ जाओ जी, आ जाओ। तो बीच में सेंटर में क्या लिखोगे, धातु लिख दिया, ये लिख दिया। अब यहाँ क्लियर। अब धातु के साथ सबसे पहले अपन क्या करेंगे, सबसे पहले ठंडा पानी, पानी तो ठंडा ही होता है, तो ठंडे जल के साथ क्रिया, ठीक। जब ठंडे जल के साथ होती है तो कौन कौन सी धातुएं हैं, सोडियम, कौन कौन सी धातुएं, सोडियम, पोटेशियम। क्या करती हैं भाई, ठंडे जल के साथ क्रिया कर लेती हैं, राइट। हाँ या ना, जल्दी से बताओ। सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम, ठीक। अब आते हैं ठंडे के बाद में क्या करोगे तुम, ठंडे के बाद क्या करोगे तुम, गर्म जल के साथ, हाँ या ना, गर्म जल के साथ कौन कौन सी ऐसी धातुएं हैं जो गर्म जल के साथ क्रिया करती है, तो केवल मात्र मैग्नीशियम ही ऐसा है जो क्या करता है भाई, जो क्या करता है राजा, जो हमेशा गर्म जल के साथ क्रिया करता है। क्लियर। गर्म जल के बाद में क्या होती है, जब जल की क्रिया किसके साथ होती है, कैल्शियम मैग्नीशियम जल के साथ अभिक्रिया जब करते हैं, कौन सी धातुएं हैं जो क्रिया करके तैरने लग जाती हैं, जल के साथ जब क्रिया होती है तो कैल्शियम और मैग्नीशियम धातुएं किसके साथ, जल के साथ क्रिया करके क्या करती हैं, तैरने लगती हैं। क्यों लगती है तैरने, क्योंकि इनसे जो हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होती है वो गैस किसके साथ, वो गैस जो है धातु के साथ चिपकने लगती है। क्लियर, हाँ या ना, जल्दी बताओ। कैल्शियम मैग्नीशियम धातुएं जब जल के साथ क्रिया करती हैं तो क्रिया करके वो तैरती हैं। तैरने का मतलब क्या होता है, अच्छा एक एग्जांपल लो, आप लोग पानी में स्विमिंग करने जाते हैं, है ना, तो अगर हम लोग पानी में जाते हैं तैरना नहीं तो ढम डूब जाते हैं। लेकिन हम क्यों नहीं डूबते? क्योंकि जब हम जाते हैं तो वो हमें क्या करते हैं, एक एयर भरे हुए जो गुब्बारे भरे हुए से होती है ना चीजें, क्या बोलते हैं उन्हें, उनको पहना देते हैं, वो कोट, एयर कोट पहना देते हैं, राइट। एयर कोट पहनाने से क्या होता है, हम उनके ऊपर तैरने लगते हैं, राइट। वैसे ही धातुएं जब गैस के साथ जुड़ जाती हैं तो वो क्या हल्की हो जाती हैं, हल्की होने से वो पानी के ऊपर तैरने लग जाती हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो अब चलते हैं आगे। अब कुछ धातुएं ऐसी होती हैं, अब कुछ धातुएं ऐसी होती हैं जिसमें अपन क्या कर सकते हैं, कौन सा कौन सा कलर ले, ये कलर लेते हैं। चलो जी, तो अब अपन देखते हैं कि अपने पास जो कुछ धातुएं होती हैं, जैसे कि भाप के साथ करने वाली, भाप के साथ क्रिया, तो भाप के साथ कौन सी क्रिया, कौन सी धातुएं हैं, तो वो धातुएं हैं आपकी एल्यूमिनियम, Fe और क्या बेटा, जिंक। ये वो धातुएं हैं जो केवल भाप के साथ करती हैं। और कुछ अभी कुछ तत्व ऐसे होते हैं जो नो रिएक्शन यानी कोई अभिक्रिया करते ही नहीं है, लाइक पीडी, फिर C U, A G, A U, ये वो धातुएं हैं जो कोई अभिक्रिया नहीं करती। यस और नो, जल्दी से बताओ, यानी धातु जब जल के साथ क्रिया कर रही है तो उनके साथ क्या-क्या होता है। तो ये वाटर जो है, ठंडा हो तो कौन सी धातु, गर्म हो तो कौन सी धातु, और कुछ धातुएं जो रिएक्शन करने के बाद भी पानी पर तैर देती हैं तो वो कौन सी धातुएं, जो रिएक्शन ही नहीं करती वो कौन सी धातुएं, और जो रिएक्शन करती हैं और इतनी रिएक्टिव होती हैं कि भाप के साथ भी क्रिया कर लेती हैं तो वो कौन सी धातुएं हैं। तो क्लियर हो गई बात? तो जल्दी से कर दो फटाफट, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि बात समझ में आ जाए। फटाफट जल्दी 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 स्क्रीनशॉट मारो भाई, ताकि हम आगे रिएक्शन कर सकें। चले अब आती है अपनी अगली अभिक्रिया, थर्ड जो रिएक्शन है, फर्स्ट कर ली, सेकंड कर ली और थर्ड रिएक्शन आपकी है कौन सी भाई, तनु अम्लों के साथ। हाँ या ना, धातुओं की क्रिया किसके साथ राजा, धातुओं की क्रिया, धातुओं की क्रिया तनु अम्लों के साथ। क्लियर बच्चों, हाँ या ना, जल्दी से बताओ, जल्दी जल्दी। तनु अम्लों के साथ। अब तनु अम्लों के साथ क्रिया क्या करेगा, तनु अम्ल कौन कौन से होते हैं, तो जल्दी से ही बच्चे देखेंगे कि आपके पास Fe है और आपके पास धातु Mg है। इसकी रिएक्शन आप HCl के साथ कराओ, इसकी भी आप HCl पर, वो क्या हो, तनु डाइल्यूट। अच्छा, तनु का मतलब क्या होता है बेटा, तनु का मतलब क्या होता है, जिसमें आयनों की मात्रा कम हो, ठीक है, वो तनु, यानी पानी ज्यादा अम्ल कम, तो तनु है, पानी कम अम्ल ज्यादा। तो देखो यहाँ पर ये बना के देख सकते हैं, यदि HCl HCl दो है और पानी बहुत सारा है, तो क्या है भाई ये? तनु, ठीक है, और पानी इतना सा है और HCl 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 HCl, तो ये क्या है? सांद्र। हाँ या ना राजा? क्लियर? तो तनु अम्लों के साथ जब क्रिया करवाई जाती है तो क्या बनता है, जरा सभी बच्चे देखेंगे। तनु अम्ल के साथ क्रिया करने पर लवण और हाइड्रोजन गैस बनती है, यानी FeCl2 plus H2, वहीं पर MgCl2 plus H2। कैसे बना, कैसे बना देखना जरा, Fe H plus Cl minus, clear? हाँ या ना? तो H प्लस Fe भी प्लस में होता है, धातु प्लस में, तो इसके साथ जुड़ गया तो FeCl2, आयरन पर प्लस टू होता है। ये थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा, पर आ जाएगा आपको, कोई दिक्कत आएगी नहीं। क्लियर? चले यस और नो, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लेंगे ताकि बात समझ में आ जाए। धातु प्लस डाइल्यूट HCl, तो हमेशा क्या होता है, धातु जब किसके साथ, तनु अम्ल के साथ क्रिया करें तो क्या बन जाता है, लवण प्लस हाइड्रोजन गैस। हाँ या ना? हाँ या ना? जल्दी जल्दी जल्दी, क्लियर सबका? ओके डन। और वहीं पर यदि मैं थोड़ा सा यहाँ पर लिख दूं, क्या भाई, अपवाद, कौन सी धातुएं रिएक्शन नहीं करती हैं? तनु अम्लों के साथ कौन रिएक्शन नहीं करता? लिखना जरा सभी बच्चे ध्यान से, कौन सी रिएक्शन नहीं करती है, आप लिख लेना C U A G A U, ठीक है, ये कभी भी तनु अम्लों के साथ रिएक्शन नहीं करती है। क्लियर? हाँ या ना? जल्दी जल्दी बताओ फटाफट फटाफट। ओके जी ओके, चलिए आगे चलते हैं। अपनी फोर्थ रिएक्शन है बेटा क्या, फोर्थ रिएक्शन है बेटा क्या, फोर्थ अभिक्रिया है, फोर्थ अभिक्रिया है कौन सी? फोर्थ है धातुओं की अन्य लवणों के साथ। अच्छा, फर्स्ट चैप्टर में विस्थापन अभिक्रिया किस किस ने पढ़ी है, जल्दी बताओ कमेंट सेक्शन में। धातु की अन्य धातु लवणों के साथ, लवणों के साथ। चले अन्य धातु लवणों के साथ तो क्या होगा, सभी बच्चे ध्यान देंगे। धातु धातु zinc plus C U S O four, हाँ या ना? यह है धातु और ये क्या है? धातु विलयन। अब ये क्या होगा? अब ये क्या करेगा? अब ये क्रियाशीलता दिखाएगा। क्या दिखाएगा? क्रियाशीलता दिखाएगा। जैसे ये क्रियाशीलता दिखाएगा तो क्या हो जाएगा? क्रियाशीलता दिखाएगा, जो ज्यादा क्रियाशील है वो कम क्रियाशीलता को क्या कर देता है? विस्थापित कर देता है। यानी यहाँ क्या बन जाएगा? Z N S O four plus C. But ये कब आएगा? ये कब समझ में आएगा? जब पता हो सक्रियता श्रेणी, हाँ या ना? तो जल्दी से फटाफट देखेंगे बच्चे सक्रियता श्रेणी को। देखो आपके सामने सक्रियता श्रेणी दिखाई दे रही है, यस और नो दे रही है, और ट्रिक के साथ देख रही है। देखो potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, carbon, zinc, iron, tin, lead, potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, carbon, zinc, iron, tin, tin, Pb, lead, hydrogen, copper, Ag, Au। सही है? यानी इनकी क्रियाशीलता बढ़ती जा रही है नीचे से ऊपर। अब ये कह रहा है please stop calling a careless zebra, right? Please stop calling me a careless zebra. Instant try learning how copper saves gold. Instant, instant try learning, कोशिश करो जल्दी सीखने की कि कॉपर को हम कैसे गोल्ड में सेव करें। कॉपर सेव्स गोल्ड, यानी कॉपर से हम गोल्ड को कैसे सेव करें, है ना। ऐसी ट्रिक आपने तो आज तक नहीं पढ़ी होगी, इसलिए आप फटाफट जल्दी से याद कर लेना। प्लीज स्टॉप मी ए क्या call, please stop calling me a careless zebra, instant trying क्या learning how copper saves gold. Clear? सभी बच्चे याद करेंगे, इसके बाद आप कभी भी भूल नहीं पाओगे कि वरीयता सूची में कौन किसके ऊपर आता है। प्लीज, यानी कि पोटेशियम, देखो यहाँ पर मैंने रेड किया हुआ है, S calling calcium, magnesium, aluminium, carbon, zinc, iron, tin, lead, hydrogen, copper, सिल्वर, गोल्ड। क्लियर बेटा? यस और नो, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। सभी बच्चों को क्लियर है, हाँ या ना? वेरी गुड, वेरी गुड। चले आ जाओ जी, आ जाओ। अब चलते हैं आगे। अब अपन देखते हैं अपनी लास्ट अभिक्रिया जो थी वो क्या थी भाई? लास्ट अभिक्रिया पांचवी थी बेटा। कौन सी पांचवी थी? धातु की अधातु के साथ क्रिया, धातु की अधातु के साथ क्रिया। क्लियर? तो धातु की अधातु में हमेशा क्या याद रखना, हमेशा अष्टक पूर्ण अभिक्रिया होती है। अब आपको याद आ गया अष्टक पूर्ण कैसे? जब भी कोई भी तत्व का अष्टक पूर्ण नहीं है तो वो धातु, पूर्ण नहीं है, ज्यादा है अष्टक से धातु, और कम है अष्टक से तो वो है अधातु। अष्टक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन जिसके पास तो धातु, और अष्टक से कम इलेक्ट्रॉन तो वो हमेशा अधातु बेटा। कैसे? देखो बाह्यतम कक्ष में क्या होना चाहिए? आठ इलेक्ट्रॉन, बाह्यतम में आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। अगर आठ से ज्यादा है तो सोडियम, देखो सही बच्चे ध्यान देना, सोडियम, ठीक है। सोडियम में अपन बात करें तो देखो बेटा दो चार पांच छह सात आठ, ठीक है, और एक आठ नौ दस और ग्यारह, ठीक है। अब ये तो अष्टक पूरा हो गया यहीं पर, पर ये ज्यादा है तो इसको निकाल देगा, यानी एक इलेक्ट्रॉन ज्यादा है तो ये क्या है, अष्टक से ज्यादा हुआ ना, क्या हुआ, सोडियम। वहीं पर क्लोरीन दो दो चार दो छह और एक सात, कम है ना अष्टक से, तो ये क्या करेगा, इसको गोला बना दो ताकि समझ में आ जाए, ये इसको ले लेगा, हाँ या ना, तो क्या बन गया, Na प्लस और Cl माइनस, हाँ या ना। यानी जब धातु अधातु के साथ रिएक्शन करता है, सोडियम धातु क्लोरीन अधातु के साथ रिएक्शन करता है तो क्या बन जाता है बच्चों, लवण बन जाता है। यानी धातु अधातु क्रिया किस पर निर्भर करती है, अष्टक पर निर्भर करती है। यदि संयोजकता कोश में आठ इलेक्ट्रॉन है तभी वो क्या होगा, अभिक्रिया कर पाएगा। कम और ज्यादा होने पर अभिक्रिया करेगा, पूर्ण होने पर अभिक्रिया नहीं करता है। तो क्लियर जी, ये थी रासायनिक अभिक्रिया। अब रासायनिक अभिक्रिया आपको यहाँ तक क्लियर हो गई है। तो अभिक्रिया क्लियर होने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम अपना अगला टॉपिक पढ़ेंगे, जिसमें अपन पढ़ेंगे अपना अगला टॉपिक क्या होगा। तो चलिए हम पढ़ेंगे अब अपना अगला टॉपिक क्या बेटा, अगला टॉपिक है आयनिक यौगिक। क्लियर?
तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं अपन अपना अगला टॉपिक। इसमें अपन ने बात की अभी क्या, आयनिक यौगिक, है ना। तो आयनिक यौगिक क्या होते हैं, आपको स्क्रीन पर बच्चों क्या दिखाई दे रहा है, आपको स्क्रीन पर एक इमेज दिखाई दे रही है, है ना। आयनिक यौगिक होते क्या हैं, है ना, अपन सब सोचते हैं। अभी अपन ने क्या पढ़ा, अपने ने टॉपिक्स अपने शुरू किया धातुओं के बारे में पढ़ा था ना। तो धातुएं जो थी उनके अपन उनके आयनिक गुण जो है वो कैसे प्रदर्शित किए जाते हैं। तो आयनिक गुण होते ही क्या है पहले वो तो पता हो आपको। तो आयनिक आपको स्क्रीन पर एक इमेज दिखाई दे रही है जिसमें अपने को धनायन और ऋणायन क्या दिखाई दे रहे हैं, तत्व नजर आ रहे हैं। आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, जल्दी बताओ, यस और नो। आ रहे हैं, आ रहे हैं ना। तो धनायन ऋणायन जो तत्व है बेटा देखो सी एल एन ए, ये प्लस और माइनस, ये आपस में जब भी किसी तत्व पर धनात्मक आवेश ऋणात्मक आवेश आता है तो ये अपने को पता है कोई इलेक्ट्रॉन दान करता है तो वो प्लस चार्ज लेता है, वही कोई तत्व यदि इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो वो क्या करता है, माइनस चार्ज कंटेन करता है। यहाँ कोई दिक्कत नहीं। तो जब कोई भी धनात्मक और ऋणात्मक तत्व परस्पर जुड़ते हैं तो वो एक प्रबलतम बंध, जिसे क्या बोलते हैं, स्थिर वैद्युत आकर्षण बल द्वारा जुड़ते हैं। क्या करते हैं बेटा, स्थिर वैद्युत आकर्षण बल द्वारा जुड़ते हैं और ये प्रबलतम बंध होता है। राइट, बात समझ में आई। धनायन और ऋणायन जो होते हैं तत्व, वो आपस में जुड़ करके जो यौगिक बनाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं राजा, आयनिक यौगिक कहते हैं। इट इज क्लियर नाउ, बात समझ में आ गई है सभी बच्चों को, कोई दिक्कत भी नहीं है। ये देखने में समझ में आ गया। इस तरह से आपने अपन जनरली देखते हैं ना NaCl नमक है ना, तो अपन कहते हैं रॉक सॉल्ट। रॉक सॉल्ट का फॉर्मूला होता है NaCl, है ना। वो पता है कौन सा, आपका काला नमक, सेंधा नमक जिसे आप कहते हैं। तो वो क्या होता है पता है, उसके बड़े बड़े पत्थर होते हैं, वो बहुत सॉलिड होते हैं, लेकिन जब उनके ऊपर कहीं से प्रहार किया जाता है किसी भारी चीज से तो वो बिखर जाता है, है ना। तो यानी कि इनकी प्रवृत्ति कैसी होती है, इनके करेक्टर कैसे होते हैं, उन पर अपन थोड़ा डिस्कस कर लें ताकि आपको वो चीजें याद रह जाए। तो आयनिक यौगिक समझ में आई बेटा। अब आयनिक यौगिक जो होते हैं इनके गुणों में यदि मैं बात करूं तो सबसे पहले इनकी जो प्रवृत्ति होती है, सबसे पहले मैं बात करूं तो ये ठोस तो होते हैं, ये ठोस होते हैं, लेकिन ठोस होने के साथ भंगुर प्रवृत्ति के होते हैं। क्या होते हैं राजा, भंगुर प्रवृत्ति के। भंगुर प्रवृत्ति मतलब जैसे ही आपने किसी भारी चीज से इनके ऊपर प्रहार किया तो ये क्या हो जाते हैं, आपस में समान आयन क्या हो जाते हैं, निकट आते हैं और समान चार्ज पास आने से प्रतिकर्षण होता है और वो बिखर जाते हैं। जैसे सिमिलरली मैं बात करूं कांच की, और यदि आपने कांच को नहीं देखा है तो आप जो काला नमक होता है, जो पत्थर के जैसा स्ट्रांग होता है, उसको आप देखोगे तो वो आपको जमा हुआ ही दिखेगा, लेकिन उसको प्रहार से वो क्या होता है, बिल्कुल बिखर जाता है, एकदम खुल जाते हैं उसका एक एक कण, तो वो प्रवृत्ति क्या होती है, टाइटली बॉन्डेड होने के बावजूद वो क्या हो जाते हैं, बिखर जाते हैं। ऐसी प्रवृत्ति क्या कहलाती है, भंगुर प्रवृत्ति कहलाती है, राइट। यानी किसी बाह्य प्रहार से, जैसे आप देख रहे हो ना, यहाँ पर क्या हथौड़े से प्रहार किया गया तो क्या हुआ बेटा, देखो यहाँ पर ये सिमिलरली क्या थे, आसानी से अरेंज थे, है ना, तो इसे अपन क्या कहते हैं, आयनिक यौगिक थे, है ना। आयनिक यौगिक जो है वो किस रूप में विन्यासित है, क्रिस्टल फॉर्म में विन्यासित है। लेकिन राजा जैसे ही बाह्य प्रहार किया गया तो क्या हुआ, बाह्य प्रहार करने से क्या हो गया बेटा, देखो समान चार्ज जो है वो निकट आने से क्या हो गए, दूर दूर हो गए, और ये क्या हो गया, पूरा का पूरा मॉलिक्यूल या यौगिक बिखर गया। तो ऐसे गुण को हम क्या कहते हैं, भंगुर प्रवृत्ति कहते हैं। अब आप नहीं भूलोगे भंगुरता का मतलब क्या होता है, मैंने आपके रियल लाइफ में जो कनेक्टेड होती है चीजें उससे भी आपको समझा दिया, तो अब भी आपको भूलना नहीं है। ये बात सबको समझ में आ गई, हाँ या ना? प्रबलतम आकर्षण बल होता है स्थिर वैद्युत आकर्षण बल, फिर भी ये क्या होते हैं, भंगुर होते हैं, क्योंकि प्रहार करने से, भारी प्रहार से क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं। कांच भी इसका अच्छा एग्जाम्पल है। चले अब आती है इसकी भौतिक प्रवृत्ति की मैं बात करूं तो भौतिक प्रवृत्ति में क्या होता है, इनके भौतिक जो प्रवृत्ति होती है वो ठोस होती है। और अब इनके गलनांक क्वथनांक की बात करूं तो बेटा देखो ये क्या है, क्रिस्टल फॉर्म में अरेंज है, सही है। अपन ने भौतिक प्रवृत्ति ठोस देख ली, फिर इनके क्या होती है, इनकी ठोस होने के साथ ये भंगुर भी होते हैं। अब ये क्या है, इनके गलनांक क्वथनांक कैसे होते हैं, अब आप खुद सोच सकते हैं। मैं जनरल बात करूं कि जिनके मध्य स्ट्रॉन्ग बंध होते हैं, प्रबलतम बंध होते हैं, क्या उन्हें तोड़ना आसान है इतना? नहीं। इसलिए उनको तोड़ने के लिए हमें ज्यादा तापमान देना पड़ेगा, उन्हें ज्यादा गर्म करना पड़ेगा, तो वो क्या हो जाते हैं, ज्यादा गर्म करने की वजह से क्या हो जाते हैं, फिर उनके बीच का बंध धीरे धीरे दुर्बल होकर के वो टूट जाते हैं। तो यहीं पर वो चीज दिखाना चाह रही हूं मैं कि जब आप सॉलिड चीजों को मेल्ट करते हैं यानी पिघलाते हैं तो उस समय उनका टेम्परेचर कितना होता है, 800 डिग्री, है ना, डिग्री सेल्सियस पर। वहीं पर यदि आप उसे किसी भी किसमें करते हो, पानी में डिसॉल्व करके यदि उसे गर्म करते हो तो वहीं पर टेम्परेचर में क्या आ जाती है, कमी आ जाती है, क्योंकि उस समय उनके बंध टूट चुके हैं, वो दूसरे के साथ जुड़ चुके हैं। इसकी वजह से इनका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है, इनके जो क्या होता है, इनका जो तापमान होते हैं, गलनांक जो होता है वो कम हो जाता है। वहीं पर यदि आप ठोस अवस्था में होकर यदि आप उन्हें मेल्ट करते हैं तो उस समय इनके गलनांक क्वथनांक उच्च होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि इनके मध्य प्रबल क्या पाया जाता है बेटा, स्थिर वैद्युत आकर्षण बल पाया जाता है। हाँ या ना?
हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। क्लियर हुई बात राजा? सबको समझ में आया? तो ये चीज थी जो आपको पता होनी चाहिए कि ठोस अवस्था में इनका गलनांक क्वथनांक उच्च होता है, वहीं यदि आप इसे डिसॉल्व कर दें किसी में तो थोड़ा गलनांक क्वथनांक कम हो जाता है। क्लियर? क्योंकि वो वहां पर डिसॉल्व हो चुके हैं, बंद दुर्बल हो चुके हैं, तो अब उन्हें गर्म करोगे तो आसानी से क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं। चले अब आती है अगली, आपकी घुलनशीलता समझ में आई। अब आता है आपका, अगर आप इसकी चालकता पर बात करें, है ना, आपको स्क्रीन पर तो दिखाई दे ही रहा है कि चालकता की यदि मैं बात करूं तो वहीं पर चालकता जो होती है उसमें क्या नजर आ रहा है, कंडक्टिविटी क्या कहना चाहती है, है ना। तो थोड़ा सा ध्यान देंगे कि कंडक्टिविटी क्या होती है। तो जो कंपाउंड आपको सामने स्क्रीन पर जो इमेज नजर आ रही है उसमें अपन बात करते हैं कि अपनी जो कंडक्टिविटी है वो क्या कर रही है बेटा, चालकता क्या कहना चाहती है। आपको यहाँ पर तीन चीजें दिखाई दे रही है। यहाँ पर जो बल्ब है वो क्या हो रहा है, जल रहा है, है ना, जल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर नहीं, यानी ये कहना चाहते हैं कि यहाँ पर जो मॉलिक्यूल है वो क्या है, वो आयनिक कंपाउंड जो है वो क्या है, न्यूट्रल फॉर्म में है, यानी उदासीन है। आपने मिनरल वाटर नाम सुना ही होगा, हाँ या ना, बताओ जल्दी। उदासीन, हाँ या ना, जल्दी बताओ। उदासीन जल सुना है ना, मिनरल वाटर है ना। तो वो वाटर जो होता है, जो पानी जो होता है, उदासीन जो पानी होता है, जल होता है, उसमें आयनित है ही नहीं वो, तो क्या होगा, उसमें धारा का प्रवाह संभव नहीं है, तो ये भी नहीं चल रहा है। वहीं पर सॉलिड है, तो सॉलिड है तो वहां पर दो कण कैसे एक दूसरे में घुसे हुए हैं, वो भी नहीं हो सकता, तो यहाँ भी प्रवाह नहीं। लेकिन यहाँ पर क्या है, ये जल के साथ क्या गए हैं, जल के साथ घुल गए हैं, घुल गए हैं तो क्या हो गए, आयनों में टूट गए हैं। आयन कौन सा, धनायन और ऋणायन में टूट गए हैं। जैसे ही आयनित फॉर्म में होते हैं तो बल्ब जलना शुरू हो जाता है। तो आपको बात समझ में आ गई होगी, कंडक्टिविटी यानी चालकता जो होती है वो केवल जलीय विलयन में ही संभव है। यदि कोई मिनरल वाटर है उस समय आयन नहीं हो, आयनित नहीं होंगे वो, क्योंकि वहां पर वो उदासीन है। सेकंड, जब वो सॉलिड फॉर्म में होते हैं, जब एक दूसरे के साथ पूरी तरह से जुड़े हुए होते हैं तो भी नहीं हो सकता है। और वहीं पर मैं बात करूं यदि विलयन में, तो वहां पर ये चीज समझ में आ जाती है। तो ये बात सबको क्लियर हो गई होगी, हाँ या ना जल्दी से बता दीजिए। ओके चलो, ओके डन। अब चलते हैं हम आगे, अपना जो टॉपिक है बेटा वो क्या है, धातु की प्राप्ति। अच्छा ध्यान से सुनेंगे, अब तक अपन ने क्या क्या पढ़ लिया, अपन ने पढ़ लिया जो धातु और अधातु जो होते हैं उनके करैक्टर्स कैसे होते हैं, सिमिलरली वो किस तरह से रासायनिक उनके गुणधर्म होते हैं वो भी हमने पढ़ लिया। उसके बाद जो आयनिक युग होते हैं वो कैसे होते हैं, उनके गुणधर्म क्या होते हैं वो भी हमने डिस्कस कर लिया। फाइनली गुणधर्म पढ़ने के बाद आप क्या करोगे, जैसे ही गुणधर्म कंप्लीट हुए तो अपन ये कहेंगे अब धातु को हम कैसे प्राप्त करें शुद्ध अवस्था में। लिटरली दिमाग में ये क्वेश्चन आता है, है ना। तो अपन ज्यादा समय इनमें चीजों में ना गवाते हुए फटाफट टॉपिक पर आ जाते हैं। तो धातु की जब आपको प्राप्ति करनी है तो हमेशा ध्यान रखो बेटा कि धातु जो है, धातु की जो प्राप्ति है वो दो स्थितियों में होती है। क्या हम इसको कहते हैं क्या बेटा, हम कहते हैं कि खनिज के रूप में, है ना, धातु खनिज के रूप में हो सकता है और दूसरा हम कहते हैं अयस्क के रूप में। यस और नो। अब बच्चों के दिमाग में सवाल कई तरह के रहते हैं, आप लोगों के दिमाग में मैम खनिज क्या होता है, अयस्क, अरे बेटा कुछ नहीं होता। आप एक बात बताओ, कोई भी धातु सतह पर तो नहीं पड़ी है कि उठाई और ले लो भाई यूज कर लो, ऐसा तो नहीं होता, कहीं पर भी नहीं होता। तो होता क्या है जनरली, हम करते क्या है, कुछ नहीं। जो धातुओं को, धातु को क्या प्राप्त किया जाता है, जब धातु को खनन द्वारा, खनन मतलब खुदाई करके जब क्या किया जाता है, प्राप्त किया जाता है, खनन द्वारा प्राप्त किया जाता है, प्राप्त किया जाता है तो राजा क्या होता है, खनन द्वारा जब प्राप्त किया जाता है तो उस धातु को हम क्या कहते हैं, खनिज। अब आपने क्या किया, खनन करके आपने धातुओं को तो ले लिया, सही बात है, यस और नो, यस और नो, बिल्कुल सही बात है, ये धातुएं आ गई, है ना। अब इन धातुओं में क्या होता है, ये बहुत सारे धातु या तत्व है, है ना, तत्व है या यौगिक है, तो इनमें ये जो आपने प्राप्त की है, है ना, जो तत्वों को अपन खनन द्वारा प्राप्त करते हैं तो उन्हें अपन खनिज कहते हैं। तो अब इन तत्वों में क्या हो बेटा, धातु की मात्रा क्या हो, धातु की मात्रा अधिक है ना, और जिनको शुद्ध करना लाभकारी हो, क्या कहलाता है बेटा, अयस्क कहलाता है। कोई भी तत्व है, इन तत्वों में क्या ज्यादा हो, धातु की मात्रा ज्यादा हो, तो हम क्या कह सकते हैं, उसे अयस्क कहते हैं। तो ऐसा कहा गया है कि जो खनिज है, सभी जो अयस्क होते हैं, एक इंपॉर्टेंट बात है जो आप सभी नोट कर लेना, क्या इंपॉर्टेंट है मैं लिख दे रही हूं कि सभी जो अयस्क है, अयस्क है वो क्या है, खनिज है, पर सभी खनिज अयस्क नहीं है। ये बात बच्चों आपको पता कर रखनी है, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। सभी अयस्क खनिज है, क्यों? क्योंकि खनिज में से ही अयस्क निकले, हाँ या ना? सभी जो अयस्क है वो खनन द्वारा ही प्राप्त हुए, लेकिन सभी अयस्क तो खनिज हो सकते हैं, पर सभी खनिज जो है वो अयस्क नहीं हो सकते। सब में धातु की मात्रा अधिक हो ऐसा पॉसिबल नहीं है। इट इज क्लियर ना? बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि सभी अयस्क खनिज हैं क्योंकि वो खनिज से ही मिला, प्राप्त हुआ है, लेकिन सभी खनिज अयस्क नहीं हो सकते, सब में धातु की मात्रा ज्यादा नहीं हो सकती है। ये बात क्लियर हो गई तो फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि हम आगे बढ़ सके। ओके डन। चलिए जी, चलिए अब चलते हैं हम आगे। अब आता है अपना अगला टॉपिक है, जब धातु को अपने को प्राप्त करना है, खनन से प्राप्त किया या अधिक मात्रा में है, अयस्क के रूप में अपने पास है, तो अब अपन देखेंगे कि सक्रियता श्रेणी संबंधित धातु, यानी जो धातु आपने अयस्क के रूप में ले ली अलग से, तो वो धातुएं क्रियाशील है, कम क्रियाशील है या बिल्कुल भी क्रियाशील नहीं है, राइट। ये हमने पढ़ा है ना सक्रियता श्रेणी में। तो अपन यहाँ पर भी तीन चीजें में कैटेगरीज में बांट देंगे कि अपने पास जो धातुएं हैं वो कैसी हैं। तो कहा गया कि आपके पास जो धातु थी वो सबसे पहले क्या थी, सबसे अधिक क्रियाशील धातु, सबसे अधिक क्रियाशील, क्रियाशील धातु, ठीक बात है। वहीं पर मध्यम क्रियाशील धातु, मध्यम क्रियाशील धातु, वहीं पर थर्ड नंबर पर क्या आता है, मध्यम के बाद में क्या, कम क्रियाशील धातु, कम क्रियाशील, क्रियाशील धातु। ठीक बेटा, आपको मैंने बताया ना, कुछ धातुएं ऐसी होती है जो भाप के साथ ही क्रिया कर लेती हैं, कुछ ऐसी होती है जो गर्म पानी के साथ क्रिया करती हैं, कुछ ठंडे में ही क्रिया कर लेती हैं। ऐसी धातुएं हैं ना अपने पास, तो वो कौन कौन सी है? अधिक क्रियाशील धातु को अपन कैसे प्राप्त करते हैं शुद्ध अवस्था में, मध्यम को कैसे करते हैं, और जो अपने पास कम क्रियाशील होती है उन्हें कैसे प्राप्त करते हैं। धातुएं तो लिखो, हाँ या ना। थ्योरी बहुत पढ़ ली, बोरिंग हो जाती है, इसलिए थोड़ा सा ट्रिकी चीजें पढ़ो, राइट। तो आओ राजा, अब अपन पढ़ते हैं कि अपने पास सबसे अधिक क्रियाशील, आपको याद होगा मैंने ट्रिक भी बताई थी, आपके पास जो अधिक क्रियाशील धातु है कौन सी है भाई, वो है धातु आपकी पोटेशियम, सोडियम, हाँ या ना, जल्दी जल्दी बताओ, कैल्शियम है ना, और मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम, राइट। और ये क्या होती है, अत्यधिक क्रियाशील होने की वजह से कभी भी स्वतंत्र अवस्था में, में नहीं। क्लियर? हाँ या ना? वहीं पर मध्यम क्रियाशील की मैं बात करूं तो मध्यम क्रियाशील कौन सी धातुएं होती है राजा? मध्यम क्रियाशील धातुएं होती है आपकी कौन कौन सी? वो होती है आपकी जिंक, आयरन, हाँ या ना, लेड, पीबी, है ना, और कौन कौन सी होती है? कॉपर, एच जी। ये ऐसी धातुएं हैं जो आपको क्या होती है, आराम से स्वतंत्र अवस्था में मिल भी जाती हैं। और इनके क्या भाई, इनके जो अपने पास क्या होते हैं, सल्फाइड अयस्क होते हैं, सल्फाइड और कार्बोनेट अयस्क के रूप में ये हमें प्राप्त हो जाती हैं। फिर इनका अपचयन करने पर ये हमें शुद्ध अवस्था में भी प्राप्त हो जाती है। क्लियर? हाँ या ना, जल्दी बताओ। और अब आती है अपने पास कौन सी बहुत ही कम क्रियाशील धातु जो होती है आपकी क्या, एयू और एजी। ये इतनी कम है कि ये क्रिया ही नहीं करती और ये स्वतंत्र अवस्था में पाई अवस्था में पाई जाती है। यस और नो, जल्दी से बताओ, जल्दी से। ये बात कितने बच्चों को समझ में आई? जल्दी जल्दी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक जो आपको अच्छे से आना ही चाहिए, क्योंकि धातुएं पता है, धातुएं क्रियाशील कौन सी होती है वो पता चल गया। तो अब हम इनका शुद्धिकरण कैसे करना है, किन विधियों से करना है, ये हम प्रॉपरली जानते हैं, राइट? हाँ या ना, जल्दी से बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। चलें, आ जाओ भाई। ये आप स्क्रीनशॉट चाहें तो ले सकते हैं, बहुत ही आराम से आपको ये सब चीजें क्लियर हो जाएगी। आइए जी, अब आपके सामने जब आपने धातु को प्राप्त कर लिया, आपने धातु को देख लिया, वो अयस्क के रूप में आपके पास आ गई, और वो कौन सी धातु है, अत्यधिक क्रियाशील है, कम क्रियाशील है, मध्यम क्रियाशील है, तो उनका हम लोग सांद्रण या परिष्करण कैसे करते हैं, उन्हें हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो आपके सामने एक चार्ट दिया गया है, बहुत ही प्यारा सा एक चार्ट है, जिसमें अपन ये देखते हैं कि अपने पास अयस्क है, फिर उसका सांद्रण किया जाता है। बेटा पता है सांद्रण का मतलब क्या होता है? कुछ नहीं, ऊपर ऊपर से किसी यांत्रिक क्रिया द्वारा अशुद्धियों को अलग करना क्या कहलाता है? सांद्रण कहलाता है। शुद्धिकरण है एक प्रकार का, ऊपर ऊपर से। जैसे कि अपन लोहे की बात करें, अनेक अशुद्धियां हैं, लेकिन उसको चुंबक के द्वारा यदि अपन देखें तो चुंबक में केवल लोहा लोहा ही आएगा, तो उसे आकर्षित करके अलग कर देगा, बाकी मिट्टी कण जो है वो अशुद्धियां अलग रह जाती हैं। डन, बात समझ में? तो वही होता है। उसके बाद ये कह रहा है कि सांद्रण जब आप कर रहे हैं तो उस समय आपके पास उच्च क्रियाशील धातुएं, मध्यम क्रियाशील धातुएं और निम्न क्रियाशील धातुएं हैं। क्लियर? उच्च क्रियाशील धातुएं में लिख दूं सोडियम और पोटेशियम, एक बार लिख रही हूँ। मध्यम में आपको जिंक और आयरन दे दूं और कम क्रियाशील में एजी और एयू दे दूं।
ठीक है, ये तो बेसिक है, ये तो पता होना ही चाहिए आपको। तो ये कहा कि उच्च क्रियाशील धातु गलित धातु का विद्युत अपघटन और शुद्ध धातु, यानी कि आपको क्या करना है, अत्यधिक क्रियाशील धातु वैसे ही सॉफ्ट होती है, इन्हें पिघलाओ और पिघला कर इनका क्या कर दो, विद्युत अपघटन कर दो, राइट? हाँ या ना? विद्युत अपघटन करने से धातुएं, शुद्ध धातु अलग और अशुद्धियां अलग हो जाती है। बात समझ में आ गई है ना? ज्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है क्योंकि आपको आता ही नहीं है इतना डिटेल, जितना आवश्यकता डिटेल में हम बहुत पढ़ा सकते हैं, पर क्यों? क्योंकि हम तो बारहवीं ग्यारहवीं वाले बच्चों को डिटेल में बताते ही हैं इस चीज़ों के बारे में, लेकिन जितनी आवश्यकता उतना काम, क्योंकि अपने को लाने हैं हंड्रेड आफ्टर हंड्रेड साइंस में, तो अपने को वही टॉपिक पढ़ना है जहां से नंबर आ सकते हैं। ठीक, वहीं पर मध्यम क्रियाशील की बात करूं बेटा, तो मध्यम क्रियाशील धातुएं जो हैं उनके सबसे पहले जिंक है। अब जिंक कार्बोनेट यानी कि Z N C O three, ठीक। अब Z N C O three जब बना है तो अब ये क्या करेगा, वायु की कम उपस्थिति में, उपस्थिति में क्या बनेगा, जिंक ऑक्साइड बनेगा। और जिंक ऑक्साइड बनने के बाद धातु ऑक्साइड बन गया। अब इस धातु ऑक्साइड का आपको क्या करना है, जिंक ऑक्साइड क्या करेगा राजा, जिंक ऑक्साइड किसके साथ रिएक्शन करेगा, कार्बन के साथ, क्योंकि धातु का अपचयन होना है, तो क्या बन जाएगा, जेड एन प्लस सी ओ। हाँ या ना, कार्बन के साथ रिएक्शन करेगा तो ये दोनों टूट जाएंगे, ऑक्सीजन कार्बन के साथ और जिंक अलग, तो जेड एन सी ओ, और हमें पास क्या प्राप्त हो गई, शुद्ध धातु। हाँ या ना, जल्दी बताओ। वैसे ही अगर मैं भर्जन की बात करूं तो अपने पास क्या है, जेड एन एस, सिनेबार की मैं बात करूं, है ना, ये सिनेबार कहते हैं इसको। तो ये अब इसकी वायु की उपस्थिति में, पर्याप्त उपस्थिति में, तो क्या बन जाता है, एच जी ओ बन गया। हाँ या ना, हाँ, मरकरिक ऑक्साइड। अब ये धातु ऑक्साइड की क्रिया किसके साथ कराओ, वहीं पर, हाँ, ऑक्साइड की क्रिया किसके साथ कराओ, कार्बन के साथ, तो वही क्या होगा, एच जी प्लस सी ओ, तो हमें क्या प्राप्त हो गई, शुद्ध धातु प्राप्त हो गई। हाँ या ना, हाँ या ना, जल्दी बताओ, जल्दी, क्लियर हुआ या नहीं, है ना। अब भर्जन क्या होता है, निस्तापन क्या होता है, अभी डिटेल में पढ़ाऊंगी सारी चीजें। अपचयन क्या होता है, वहीं पर सल्फाइड है, निम्न क्रियाशील धातु क्या है, एच जी एस या अपने पास क्या है, ए जी एस, वायु की उपस्थिति में ए जी ओ, फिर क्या प्राप्त हुआ, धातु के साथ में अपचयन से क्या प्राप्त हो गया, ए जी प्राप्त हो गया। हाँ या ना, परिष्करण हो गया, यस और नो, क्लियर सभी को बात समझ में आ गई होगी। सभी को ये चीजें क्लियर है तो फटाफट थम्स अप भेजो। पता है बेटा ये इतना इंपॉर्टेंट है, इसे मैं इस तरह से इसीलिए समझाया क्योंकि एग्जाम में इतना समय नहीं होता है कि बच्चा थ्योरी लेकर बैठे, इसलिए इन समय को ध्यान में रखते हुए कि मेरे बच्चों की नीड क्या है, तभी मैंने ये चीज इस तरह बताई। तो आपको इसको ऐसे ही उतारना है, जिस बच्चे ने इसको ऐसे याद कर लिया, मैं कह रही हूँ उसके लिए ये टॉपिक हो जाएगा मक्खन। क्या हो जाएगा? मक्खन। और इतना इजीली समझ में आएगा कि बस पूछो मत। तो फिर लास्ट तक पूरा देखो ताकि आपको समझ में आ जाए। चले अब आता है कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं, जैसे मैंने अभी बताया ना, भर्जन, निस्तापन, ये सब क्या होते हैं मेरे बच्चों को तो पता ही नहीं है, है ना। तो आओ सबसे पहले मैं आराम से शुरू कर रही हूँ। अपन ने क्या पढ़ा? सबसे पहले अपन ने पढ़ा खनिज, है ना बेटा। खनिज क्या है? वो तत्व है जो खनन द्वारा प्राप्त हुए, खनन द्वारा प्राप्त, ठीक बात है। खनन से प्राप्त होके धातु अधिक मात्रा में जो है, धातु की मात्रा अधिक अधिक, तो उन्हें क्या कहा? अयस्क। ठीक है राजा, कोई दिक्कत नहीं है, अयस्क मिल गया। जैसे ही अयस्क मिला, अब अयस्क जब मिला तो इसका शुद्धिकरण किया तो अपने को शुद्ध धातु प्राप्त हो रही है और कुछ अशुद्धियां, हाँ या ना? जो अशुद्धियां आपको प्राप्त हो रही है, क्या प्राप्त हो रही है? जो अशुद्धियां आपको प्राप्त हो रही है उन अशुद्धियों को आप क्या कहते हैं? गैंग। क्या कहते हैं बेटा? गैंग। किसे कहते हैं? अयस्क जब अपन क्या करते हैं, खनन से जो तत्व निकले अपने पास, जो कम तत्व निकले हैं, उन तत्वों का जब शुद्धिकरण किया गया तो धातु प्राप्त हुई, जैसे धातु की मात्रा अधिक थी तो अयस्क, अयस्क का शुद्धिकरण किया धातु, और धातु के साथ क्या थी? अशुद्धियां। तो धातु में उपस्थित अशुद्धियों को या अयस्क में उपस्थित अशुद्धियों को क्या कहा जाता है? गैंग कहा जाता है। अयस्क में उपस्थित अशुद्धियों को क्या कहते हैं राजा? गैंग कहा जाता है। बात समझ में आ गई तो फटाफट हम सब भेजो। गैंग क्लियर हो गया। अब गैंग जब क्लियर हो गया तो अब आता है अपने पास गैंग के बाद में अपने को क्या पढ़ना है? गैंग जब अपन पृथ्वी में खनिज जो होते हैं उनकी अशुद्धियों को अपन क्या कहते हैं? गैंग कहते हैं। ठीक है, लिखो परिभाषा गैंग की। गैंग किसे कहते हैं? किसे कहते हैं गैंग? पृथ्वी में जो खनिज हैं उनकी जो अशुद्धियां हैं, पृथ्वी खनिज की जो अशुद्धियां हैं उन्हीं को क्या कहते हैं राजा? गैंग कहते हैं। ठीक है, हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। सबका क्लियर? हाँ या ना? हाँ या ना? जल्दी, सबका क्लियर। अब आता है सेकंड, अब आता है बेटा क्या? भर्जन और निस्तापन। भर्जन और निस्तापन।
ठीक है, कैसे आएगा ये, ध्यान दो बोर्ड पर सभी बच्चे, कैसे आया? कुछ नहीं है, नहीं कुछ नहीं है, मैं बताती हूँ। आपने धातु ली, अब धातु शुद्ध तो अपने को प्राप्त नहीं हुई अयस्क के रूप में, तो धातु को शुद्ध करने के लिए धातु को पहले किसमें कन्वर्ट करना पड़ता है? सल्फाइड या फिर कार्बोनेट, हाँ या ना? जैसे कि जिंक सल्फाइड हो या जिंक कार्बोनेट कर दिया। अब अगर आप इसकी रिएक्शन वायु की उपस्थिति में करा रहे हैं तो कहलाएगा क्या? भर्जन। वहीं पर आप क्लियरली क्या कर रहे हैं, यदि आप क्या कर रहे हैं, सल्फाइड के साथ में क्या कर रहे हैं, कार्बोनेट अयस्क ले रहे हैं, और आप कार्बोनेट अयस्क का क्या करवा रहे हैं, वायु की कम उपस्थिति, कम उपस्थिति में तो क्या कहलाएगा, तो क्या कहलाएगा वो निस्तापन कहलाएगा, हाँ या ना? तो यहाँ पर इसकी वायु की उपस्थिति में क्या बन जाएगा, ZnO, यहाँ भी क्या बन जाता है, ZnO। यानी धातु ऑक्साइड को बनाना है, धातु ऑक्साइड को बनाना है तो धातु डायरेक्ट ऑक्साइड में बदलना संभव नहीं है, इसलिए एक मीडिएटर यूज होता है निस्तापन और भर्जन। नी मतलब निकलना, अगर ऑक्सीजन निकल गई तो कम हो गई, तो नी मतलब निकलना, तो कम उपस्थिति में, और भर्जन मतलब भरना, तो क्या हो जाएगा, भरने का मतलब क्या होता है, ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ जाना, तो ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा में भी क्या हो रही है। डन, याद हो जाएगा ना, कोई दिक्कत तो नहीं, बिल्कुल होनी भी नहीं चाहिए। तो जैसे ही अपन ने क्या किया, जिंक ऑक्साइड लिया, तो अब यदि आप इसको क्या करते हैं, गर्म करते हैं, इनको यदि आप गर्म करते हैं राजा, और गर्म करके क्या करवाते हैं, कार्बन के साथ अपचयित कराते हैं। क्या कराते हैं बेटा, कार्बन के साथ क्या कराते हैं, अपचयन कराते हैं। अपचयन कराते हैं तो आपके पास क्या बन जाता है, Zn plus C O. Yes और नो, यस और नो। कार्बन के साथ जैसे ही ऑक्साइड युक्त धातुएं जो होती हैं उनका अपचयन कराते ही आपको क्या प्राप्त हो जाती है, आपको क्या प्राप्त हो जाती है, आपको प्राप्त हो जाती है क्या भाई, आपको प्राप्त हो जाती है शुद्ध धातु। हाँ या ना, हाँ या ना, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ मेरे राजकुमारों राजकुमारियों, समझ में आई बात? हाँ या ना? बिल्कुल आनी ही थी, उसमें तो कोई डाउट था ही नहीं, सबको बात क्लियर हो गई। तो फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लो। ऐसा आपने आज तक नहीं पढ़ा, इतना शॉर्ट और इतना स्वीट, पर पॉइंट टू पॉइंट। जल्दी से स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि आपको बात समझ में आ जाए। चलें, ओके जी। अब आता है आपका क्या, अब आता है अपना अगला टॉपिक क्या भाई, कि जब आप धातु का निष्कर्षण कर रहे हैं, धातु का क्या कर रहे हैं, धातु परिष्करण कर रहे हैं, धातु परिष्करण कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं भाई, धातु परिष्करण।
जब धातु परिष्करण आप कर रही हैं तो उस समय क्या होता है? कुछ नहीं, आपको धातु परिष्करण यानी अत्यधिक क्रियाशील जो धातुएं होती हैं उनका शुद्धिकरण जो है वो इस प्रकार से ही होता है, यानी विद्युत अपघटनी विधि से ही होता है। किससे होता है? विद्युत अपघटनी विधि से होता है। करेक्ट? हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी। सही है। तो सबसे पहले क्या किया, एक टैंक ले लिया, उस टैंक के अंदर क्या भर दिया बेटा, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन भर दिया, और यहाँ पर कॉपर के छड़े लगाते, जो एक तो क्या कर रही है कैथोड का काम, एक एनोड का काम, ठीक है। ये अब आपको क्या कहना चाहता है, कुछ नहीं, कि आपने जब धारा का प्रवाह किया तो यहाँ पर तो है शुद्ध, अशुद्ध, तो ये क्या होता है, अशुद्ध है ना, ठीक है। तो अब क्या होता है कि जैसे ही आपने धारा का प्रवाह किया तो ये कॉपर सल्फेट के विलयन में कॉपर जो आयन है वह टूट जाता है, टूट जाता है, और अशुद्ध जो कॉपर है वो अपना यहाँ से जो कॉपर है वो क्या करता है, अपना कॉपर जो है वो यहाँ से निकलकर यहाँ इकट्ठा होता जाता है, और अशुद्धियां जो होती है वो एनोड से कहाँ पर आ जाती है, अशुद्धियां जो है वो नीचे तली में इकट्ठा होना शुरू कर देती है, और धीरे धीरे हमें क्या करते हैं, शुद्ध धातु प्राप्त हो जाती है। ध्यान से सुनो, कोई जल्दी नहीं। एक टैंक लो जिसमें अम्लीकृत कॉपर सल्फेट का विलयन भरो और दो कॉपर की छड़ लगा दो, लगा दी, एक शुद्ध है और एक अशुद्ध है। अब धारा का प्रवाह किया तो धारा के प्रवाह में एनोड से क्या होता है, वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, इलेक्ट्रॉन दान करता है। तो जैसे ही आपने धारा का प्रवाह किया तो यहाँ से शुद्ध कॉपर किस तरफ जाता है, कैथोड की तरफ जाता है, और अशुद्धियां जो हैं वो धीरे धीरे नीचे पिघल कर इकट्ठा होना शुरू होता है। किससे निकली अशुद्धियां, एनोड में से। तो इसे अपन क्या कहते हैं, एनोड पंख कहते हैं। देखो एनोड पंख जो अपद्रव्य है, राइट, अम्लीकृत कॉपर सल्फेट लिखा हुआ ही है। तो बात समझ में आ गई। ये इतना इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इससे क्वेश्चन आता ही आता है। It's a very very important. ये डायग्राम भी आप बना लेंगे। चले, तो यहाँ पर लिखा गया है कि तांबे को परिष्कृत करना हो तो विद्युत अपघटन के दौरान कॉपर सल्फेट का विलयन होता है, धारा का प्रवाह करते हैं तो ये टूट गया, अभी मैंने दिखाया ना, कॉपर सल्फेट कॉपर और SO4 minus two में टूट गया। कैथोड पर Cu plus two Cu में शुद्ध धातु के रूप में, मैंने अभी बताया ये शुद्ध है और ये अशुद्ध है। एनोड पर CuSO4 वापस बन जाता है, दो इलेक्ट्रॉन का दान हो जाता है।
वैद्युत परिष्करण न केवल धातु को शुद्ध करता है बल्कि अन्य अमूल्य धातुओं को पुनः प्राप्त करने में भी आवश्यक है। क्या कहना चाहता है? कुछ नहीं, ये कह रहा है कि जैसे ही अपन ने विद्युत अपघटन किया तो यदि कोई सॉल्यूशन में शुद्ध धातु है भी आपके पास विलयन में, तो उसको भी ये क्या कर देता है, अलग कर देता है, ताकि वो सारी धातु जो सॉल्यूशन में है, जो अशुद्धि के अंदर है, वो सब विद्युत अपघटन के दौरान क्या हो जाए, अलग हो जाए और अशुद्धियां जो है वो पिघल कर नीचे कोने में एकत्रित हो जाती है। तो क्वेश्चन कहाँ से आता है? क्वेश्चन आता है एनोड पंख क्या होता है, तो आप लिख कर आएंगे कि अशुद्ध एनोड जो धातु है जब उसमें धारा का प्रवाह होता है तो अशुद्धियां नीचे तली में जम जाती है और शुद्ध धातु कैथोड की ओर जाना शुरू हो जाती है। जो अशुद्धियां एनोड में से निकलकर तली में इकट्ठा हुई है उसे ही एनोड पंख कहते हैं। क्लियर? हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी। सबको एनोड पंख समझ में आया? अब चलते हैं अपन सबसे लास्ट में आता है अपना टॉपिक क्या राजा? संक्षारण। संक्षारण हम सब जानते हैं क्या, जो धातु होती है उन धातु को आर्द्रता और नमी के क्या आती है बेटा, संपर्क में आती है। संपर्क में आती है तो क्या हो जाता है, संपर्क में आती है तो वो क्या हो जाती है, धातुएं, तो धातु नष्ट होना शुरू हो जाती है, नष्ट होती है, राइट। इसी क्रिया को हम संक्षारण कहते हैं। इसे नष्ट होने से, खराब होने से बचाने के लिए हम धातु पर क्या करते हैं राजा, हम धातु के ऊपर क्या करते हैं, यशद लेपन करते हैं। यशद लेपन क्या होता है, लोहा और इस्पात जो है, लोहा और इस्पात जो है बेटे, उन लोहे और इस्पात पर क्या करते हैं, किसकी, जस्ते की परत चढ़ा देते हैं, जस्ते की परत चढ़ा देते हैं, तो ये संक्षारित होने से बच जाती है, राइट। हाँ या ना, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। बात समझ में आई? वहीं पर मैं बात करूं तो यदि अपना मिश्र धातु है, क्या है बेटा, मिश्र धातु, यानी कि धातुएं जो होती है यदि क्रियाशील होती है तो आप क्या करते हैं, जैसे पीतल है आपके पास है ना, तो पीतल में क्या किया हुआ है, पीतल में क्या मिलाया गया है, पीतल में क्या करते हैं आप, पीतल किसका मिश्रण है, जल्दी बताओ, पीतल किसका मिश्रण है, जल्दी जल्दी जल्दी, इस्पात किसका मिश्रण है, पीतल किसका मिश्रण है भाई? अरे यार तुम लोग कर क्या रहे हो, कॉपर और जिंक, और वहीं पर इस्पात किसका है, लोहा यानी एफी, निकल और क्रोमियम का मिश्रण होता है, यानी अकेला नहीं हो सकता, क्योंकि अकेले होने से क्या हो जाती है चीजें नष्ट हो जाती है। संक्षारण से बचने के लिए हम लोग ये कार्य करते हैं। तो बच्चों, ये था आपका One Shot धातु अधातु का, जो आप लोगों ने डिमांड की थी मेरे बच्चों ने। तो मैंने कहा अगला चैप्टर कौन सा करना है One Shot के रूप में, आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। जो आप चाहेंगे वही हम टीचर्स आपके लिए प्रोवाइड करेंगे। हम आपके लिए हमेशा आपका एक क्या राइट हैंड बनकर खड़े हुए हैं, बस आपको वो हाथ कभी नहीं छोड़ने वाला वादा करना होगा। तो आप लोग ऐसे ही जुड़े रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए और आपको जो भी टॉपिक समझ में नहीं आया है आप बता दीजिए, ताकि हम अगले वाले जो क्लास होगी उसमें आपको वो चीज़ें क्लियर कर सकें। और ये अच्छे से पढ़ाई करना, अच्छे से ठीक से इसको क्लियर करना, ये टॉपिक यदि आपने अच्छे से कर लिया तो कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं जो आपसे होगा नहीं। ओके, तो अब मिलती है आपकी पूनम मैम आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए thank you so much, love you बच्चों, ऐसे ही पढ़ते रहो, खुश रहो, बाय बाय, टेक केयर।